Hello students, this is Ritu Sharma, welcome back to my YouTube channel EduFlight. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो बच्चे जिन्होंने first phase में Exam दिया और portal पर आंसर अपलोड करा, लेकिन जो लास्ट में ऑप्शन होता था ना अपलोड करने के बाद इस तरीके से जैसे यहाँ पे मैंने दिखाया हुआ है प्रीव्यू एंड Submit रिस्पॉन्स का, उस पर इन्होंने Click नहीं कर पाया, तो क्या आपको Exam दोबारा देना होगा? तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन मुझे पता चली है उसके बेसिस पर मैं ये आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा रही हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखना, अदरवाइज आप अपना ही लॉस करोगे। एंड शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो please do subscribe and press the bell icon, ताकि आगे मेरी कोई भी वीडियो आती है आपके Exam से Related उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और आप उसके अकॉर्डिंग ही अपने प्लान कर पाएँ। ओके, तो यहाँ पे देखो, जब आप Answer Submit पर Click नहीं कर पाते थे, यहाँ पे प्रीव्यू एंड Submit पर Click नहीं कर पाते थे, तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा मेल आता था, ठीक है, थोड़ी देर बाद या रात में कभी भी आया आपको एक इस तरीके का मेल आया, जो कि मैंने अपनी पहले वाली वीडियोस में भी बोला हुआ है। इस मेल में क्लियरली लिखा हुआ है कि it appears your submission could not complete but your one और more response has been auto submitted. Please अभी भी पूरा देखना, ठीक है, अभी बात खत्म नहीं हुई है। अब इस मेल में क्या लिखा हुआ है कि आपका आंसर तो Submit नहीं हुआ है क्योंकि आपने Submit पर Click नहीं किया था, लेकिन जो आपने जितने भी आंसर अपलोड किए थे ना वो ऑटो Submit हो गए हैं। अब कोई भी आपको इस मेल का मीनिंग यही बताएगा, और एक्चुअल में इस मेल का मीनिंग यही है कि आपके जो आंसर्स हैं ना वो ऑटो अपलोड कर दिए गए हैं। तो मैंने भी पहले भी बोला था कि आपको Exam दोबारा देने की ज़रूरत नहीं है अगर आपके आंसर्स ऑटो अपलोड हो गए हैं तो। ओके, लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि कुछ बच्चों ने मुझे बताया कि मैम हमने ये DU को मेल किया था इस तरीके से कि हमारा जो है Submit पर Click नहीं हो पाया था ग्यारह या साढ़े ग्यारह का जो भी टाइम था उनका। ओके, तो DU की तरफ से, सॉरी DU की तरफ से नहीं, एसओएल की तरफ से, ओके, ये एसओएल इंक्वायरी का मेल है जहाँ से रिप्लाई आया, जिनको इन्होंने मेल करा है, तो एसओएल की तरफ से ये रिप्लाई आया, yes you, you have to appear in the second phase of the examination. और जो दूसरा मेल है इसमें भी क्या लिखा हुआ है, yes you have to appear in the second phase of the examination. मतलब इस मेल से क्या शो हो रहा है कि आपको Exam दोबारा देना होगा। लेकिन मुझे ये बात नहीं समझ में आ रही कि जब हमारा रिस्पॉन्स Submit हो गया है तो हमें दोबारा Exam क्यों देना होगा। लेकिन मेरे पास जो भी इन्फॉर्मेशन आई है ना, मैं बस आप तक वो इन्फॉर्मेशन पहुँचा रही हूँ। ओके, क्योंकि अभी भी टाइम है कल का, आप एग्जामिनेशन फॉर्म अभी भी फिल कर सकते हैं इनकेस आपको करना है तो। लेकिन यहाँ पे पहले पूरी बात समझ लो, ओके, उसके बाद ही करना। देखो, जो हमारा नोटिफिकेशन था जहाँ पे आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते हो, उसमें भी क्लियरली लिखा हुआ है कि Exam सिर्फ उन्हीं बच्चों को देना है जिन बच्चों का या तो वो अपीयर ही नहीं हुए हैं Exam के अंदर, या फिर वो फेल हो गए हैं आंसर अपलोड करने पर portal में, मतलब अपलोड भी नहीं कर पाए हैं, उन बच्चों को Exam देना है। ओके, क्योंकि अपलोड कर दे तो वो ऑटोमेटिकली Submit हो जाता है, या फिर Submit नहीं कर पाए स्कैंड इमेजेस को अपने ईमेल पर, ठीक है। तो अब यहाँ पे पहले तो एक बात समझ लो, पैनिक बिल्कुल नहीं होना है अगर आपने अभी तक भी एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं फिल किया है तो, क्योंकि कल का टाइम है। अब यहाँ पे मैं कुछ कैटेगरीज बना रही हूँ स्टूडेंट के। देखो, एक कैटेगरी के स्टूडेंट तो वो हैं जिन्होंने portal पर नहीं Submit कर पाए, portal पर वो Submit नहीं कर पाए, लेकिन उन्होंने ईमेल कर दिया। क्या कर दिया, उस आंसर को ईमेल कर दिया, तो उनको टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। आपने ईमेल कर दिया ना, that means यहाँ से आपका रिस्पॉन्स ले लिया जाएगा। ओके, अब दूसरे स्टूडेंट क्या है जो portal पे भी नहीं कर पाए, मतलब Submit पर Click नहीं कर पाए और वो ईमेल भी नहीं कर पाए। अब portal पर नहीं Submit कर पाए और ईमेल तो करा ही नहीं था। अब क्योंकि portal पर Submit न-, नहीं कर पाए थे, मतलब Submit पर Click नहीं कर पाए थे, तो हमें ईमेल आया था कि आपको आपके जो रिस्पॉन्सेज है ना वो ऑटो Submit हो गए हैं वहाँ पे। लेकिन अब जो यहाँ पे जो एस ओ एल की तरफ से रिप्लाई आया है, पता नहीं ये जेन्युइन रिप्लाई है या नहीं, I don't know, लेकिन इसमें लिखा हुआ है कि आपको दोबारा Exam देना पड़ेगा। तो प्लीज़ आप इस मेल के हिसाब से अपना डिसाइड कर लो कि आपको उन सब्जेक्ट्स का दोबारा Exam देना है या नहीं जिस पर आप Submit पर Click कर नहीं पाए थे। मेरे हिसाब से अभी भी मैं वही बोलूँगी कि वो जो आपके मेल्स हैं वो सॉरी जो आपके आंसर्स हैं वो portal पर ऑटो अपलोड, अपलोड हो गए हैं। लेकिन अगर मैं इस मेल को मान के चलूँ that means आपको दोबारा Exam देना होगा। तो कल का भी टाइम है, बाकी कल तक कोई इन्फॉर्मेशन आती है वो भी मैं कोशिश करूँगी आप तक पहुँचाने की। तो प्लीज़ अभी टाइम है, एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर दो जिनके भी साथ ऐसा केस हुआ है। और इसमें अच्छी बात पता है क्या है, उन बच्चों के लिए ये बहुत अच्छा है, सपोज जिन्होंने ना portal पर एक या दो ही आंसर Submit करे थे, है ना, अब अगर वो दोबारा Exam नहीं देंगे तो उनके मार्क्स हो सकता है कम आए, लेकिन जिन्होंने portal पर कम आंसर सेंड करे थे अब उनके पास एक चांस है दोबारा से कि वो एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करके अपने मार्क्स को इंप्रूव कर सकते हैं। क्योंकि इस बार कोशिश करना कि आपके सारे आंसर्स ही, इस बार तो क्या करना है, ईमेल करना है आपको, portal पर अपलोड नहीं करना। तो वहाँ पे ईमेल पे आप कोशिश करना कि आप सारे ही आंसर्स को सेंड कर पाओ। ओके, तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, फिर से मैं क्लियर कर देती हूँ। जिन्होंने ईमेल कर दिया उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बाकी तो आपकी मर्जी है। लेकिन जो portal पर भी Submit पर Click नहीं कर पाए हैं और जो ईमेल भी नहीं करा है जिन्होंने, वो प्लीज़ एक बार कोशिश करो कि उनके एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो जाए और वो दोबारा से सक्सेसफुली अपना आंसर्स Submit कर पाए। उसी पेपर का करना जिसका रह गया है, सबका करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जिसका अच्छे से हो गया, ईमेल का रिप्लाई आ गया, portal का कंफर्मेशन आ गया, उनको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो प्लीज़ देख लो अपने हिसाब से कि आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है या नहीं करना। मुझे जो इन्फॉर्मेशन पता थी वो मैंने आप तक पहुंचा दी है, अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको आगे क्या करना है। ओके, बाकी आप खुद भी मेल करके कंफर्म कर सकते हैं। और बेटर है एस ओ एल को मेल करने से अच्छा DU को मेल करो, क्योंकि जो आपने आंसर Submit करे हैं ना वो DU के portal पर करे हैं, तो वो बेटर डिसीजन लेके आपको बता सकते हैं वहाँ पे। ओके, तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो आप तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी था। जैसे ही मुझे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिलती है मैं कोशिश करती हूँ सारे बच्चों तक वो पहुंचा दी जाए। तो please do subscribe and press the bell icon and इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो बच्चे ये मान के बैठे हैं कि उनके आंसर ऑटो Submit हो गए हैं वो अपना Exam दोबारा से दे पाएँ और एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर पाएँ। और ये सब जो भी मैंने अभी आपको इस वीडियो में बताया है मैं कंप्लीटली इन मेल्स के हिसाब से आपको बता रही हूँ, क्योंकि पहले मैं इस मेल के हिसाब से आपको बता चुकी हूँ कि आपके रिस्पॉन्सेज ऑटो Submit हो गए हैं, लेकिन अगेन जो अभी इन्फॉर्मेशन मुझे रिसीव हुई उसके बेसिस पर मैं ये आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने को बोल रही हूँ। ओके, तो ये थी एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, all the best.